Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, we are going to continue our series of mathematics और आज हमारा जो है नंबर सिस्टम का फाइनल टॉपिक है that is simple interest and compound interest. एक ही सेशन में हम दोनों टॉपिक्स को बहुत अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं। और देखिए ये टॉपिक पेपर टू के स्टूडेंट्स के लिए है, अपर प्राइमरी के लिए, ठीक है। अगर आप लोग पेपर वन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये टॉपिक आपके लिए नहीं है, पेपर टू के लिए ये टॉपिक है for C TET, P TET and any state level TET. अगर आप पेपर टू दे रहे हैं तो ये टॉपिक आपके सिलेबस में आएगा और इसमें से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, यानी कि, कि इस सेशन से आपका इसके रिलेटेड एक नंबर पक्का। देखिए जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस पेपर के मैंने इसमें स्टडी किए हैं तो दो या तीन तरह से ही क्वेश्चंस आते हैं और वही सारे टाइप्स के क्वेश्चंस हम आज इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए इसको। So starting with simple interest. Interest क्या होता है? ब्याज होता है। किसी भी रकम पर जब कोई ब्याज लगे, ठीक है, आपको वो बढ़कर मिलती है, ब्याज लगकर फिर आपके हाथ में वो रकम आती है, वो क्या होता है? simple interest, ठीक है। ये क्या लगता है जनरली एक साल पर, हम कहते हैं कि एनुअली, ये एक्चुअली मैच किसके किसके साथ करता है? बैंक के साथ, क्योंकि बैंक जो है आपको एनुअल जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उस पर चार्ज करती है ना, तो उसी के अकॉर्डिंग ये टर्म्स बनी है, simple interest, compound interest. Simple interest क्या होता है? जब फॉर एग्जांपल, सीधा मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगी। सपोज आपने हज़ार रुपये जो है जमा करवा दिए बैंक में, ठीक है, तो इस पर ब्याज लगकर आपका साल का कितना लग गया, समझ लीजिए दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट उन्होंने आपको दिया, तो दस परसेंट, हज़ार का दस परसेंट कितना हो गया, हम एक साल का निकाल रहे हैं, ठीक है, हज़ार का दस परसेंट हो गया हमारे पास कितना, सौ रुपये। तो यानी कि एक साल बाद आपके जो हज़ार रुपए थे वो कितने बन गए, ग्यारह सौ रुपये बन गए, ठीक है। उसके अगले साल फिर से जो इंटरेस्ट लगेगा वो इस पर नहीं लगेगा। तो यही है डिफरेंस Compound interest और simple Interest में। simple Interest जो लगता है हमेशा उसी अमाउंट पर लगता है जो आपने जमा करवाई है, लेकिन Compound interest क्या है, उस पर लगता है जो आपकी रकम बन चुकी है, ठीक है। पहले साल देखिए simple Interest और Compound interest सेम रहेंगे, क्योंकि जो आपने पैसे हज़ार रुपए बैंक में जमा करवाया ना, तो वो इनिशियली हज़ार ही रहे, लेकिन एक साल के बाद वो ग्यारह सौ हो गए। अब अगर हम इस पर simple Interest लगाएंगे तो फिर से simple Interest क्या बनेगा इसका दस परसेंट। लेकिन अगर हम Compound interest लगाएं तो Compound interest क्या बनेगा, ठीक है, इस पर ये देखिए ग्यारह सौ पर लगेगा। यहाँ पर जो प्रिंसिपल अमाउंट होगी वो एक हज़ार नहीं होगी, ग्यारह सौ होगी। फिर जो इंटरेस्ट निकल कर आएगा वो क्या होगा, Compound interest, ठीक है। तो इसके बाद आपके हाथ में जो रकम आती है, ठीक है, वो इंटरेस्ट लगने के बाद आती है, चाहे वो यहाँ पे मैं आई ही लिखूंगी, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो बेसिकली ये फॉर्मूला भी कहाँ से आया, अमाउंट का फॉर्मूला। चलिए स्टार्टिंग से हम जो है इसका फॉर्मूला देखते हैं। अब ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Compound interest के जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो इसको थोड़ा और डिटेल में देखेंगे। फिलहाल हम देखते हैं simple interest. So simple interest इसको हम लिखते हैं S I, simple interest is equal to P principal amount जो बैंक में हम जमा करवाते हैं या किसी को ब्याज पर देते हैं, और आर होता है रेट ऑफ इंटरेस्ट। और ये रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, जनरली पर एनम लिखा होता है पी डॉट ए, यानी कि पर एनम यानी कि सालाना, एक साल का। और यहाँ पर आता है T, T is for time, और ये टाइम होता है साल में। अगर एक साल दिया है तो टी की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। अगर दो साल है टी की वैल्यू टू होगी, ठीक है। इस तरह से ये चीज़ चलेगी। ये चीज़ पता लग गई। उसके बाद अमाउंट क्या होती है कि आपको प्रिंसिपल एक तो आपको मिल गया, ठीक है, उसके ऊपर क्या ब्याज लगकर आपको मिलता है। तो इसका बेसिकली एक फॉर्मूला होता है one plus R upon hundred, इसकी पावर टी। ये टी क्या है, टाइम है, कितने टाइम के लिए मिल रहा है। अब अगर हम simple Interest की बात करें और Compound interest की जो हमने देखी थी, अगर टाइम पीरियड एक है तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, P plus P into R, और टाइम तो एक ही है ना, तो अगर हम यहाँ पे वन लगा दे कोई फर्क पड़ेगा इससे? नहीं पड़ेगा। It means ये क्या हो गया, simple Interest ही हो गया ना। यही हमने फॉर्मूला किया था। अमाउंट क्या होती है, प्रिंसिपल अमाउंट प्लस ऊपर उसके ऊपर जो simple Interest लगता है। तो पहले साल की अगर हम बात करें तो simple Interest और Compound interest ये बिल्कुल सेम होते हैं। फर्क कहाँ से पड़ता है, दूसरे साल से, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुई। अब इसके रिलेटेड क्वेश्चंस थोड़े से देख लेते हैं। If rate of interest per annum on amount of on a sum of rupees three thousand, तो यहाँ पे हमें सम ऑफ रुपीज थ्री थाउजेंड ये हमें क्या दे दी है, प्रिंसिपल अमाउंट is twelve percent, ठीक है। रेट हमें सपोज दिया हुआ है twelve percent. In what time will the simple interest be one zero eight zero. तो ये क्वेश्चन है हमारे सामने और हमने फाइंड आउट क्या करना है, कितने टाइम में जो ये अमाउंट है, ठीक है, इस, इस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर इसका इंटरेस्ट हमें इतना मिल जाएगा। तो ये सारी वैल्यूज हम डायरेक्ट इस फॉर्मूला में पुट कर सकते हैं। क्या आ जाएगा, one zero eight zero is equal to R twelve multiply by T को एज it is रहने दीजिए, डिवाइड बाय हंड्रेड। अब इसको टी को एक साइड पर रखकर बाकी सारी चीज़ इसको पहले थोड़ा सा सॉल्व भी कर देते हैं।
One zero eight zero divided by यहाँ पर क्या आ गया 360, तो ये हमारे पास आ गया इसका 3 इयर्स। क्लियर हो गई ये चीज़? क्या आ गया यहाँ पे 3 साल के बाद जो है इंटरेस्ट हमारा इतना हो जाएगा इस सम पर। सम पर मीन्स जो हमने पैसे अपने डिपॉजिट करवाए हैं या किसी को ब्याज पर दिए हैं, तो इतना ब्याज हमें मिल जाएगा 1080। कितने सालों में? 3 सालों में 3000 रुपए के ऊपर। ये है simple Interest. अभी हम Compound interest की बात नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ पहले साल की थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको दी थी। ये सारे क्वेश्चंस क्या हैं अभी simple Interest के रिलेटेड, ठीक है। तो अब हम देखते हैं हमारा next question. So second question देखिए क्या है। Ananya took a loan of rupees 1200 with simple interest for as many years as the rate of interest. तो सबसे पहली चीज़ हमें क्या पता क्या लग रही है कि प्रिंसिपल अमाउंट जितना लोन लिया गया है वो क्या है, रुपीज़ 1200। अब कितनी देर के लिए लिया गया है उतना ही रेट ऑफ इंटरेस्ट है, उतने ही सालों के लिए वो लिया गया है, यानी कि rate is equal to time, जितने साल हैं उतने ही परसेंट रेट है, ठीक है। If she paid rupees 432 as interest, तो इंटरेस्ट हमें दिया कितना है 432 रुपीज, ठीक है। ये क्या है interest. At the end of loan period what was the rate of interest, हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट पता करना है। तो हमारे पास इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है, P into R into T upon hundred. इसकी वैल्यूज पुट कर दीजिए। इंटरेस्ट क्या आ गया 432 is equal to P 1200 into, हमने आर फाइंड आउट करना है तो हम आर लिखेंगे और टी क्या है इक्वल टू आर, तो इसको भी हम आर लिख सकते हैं। देखिए बस यही एक छोटी सी ट्रिक है क्वेश्चन में, बाकी क्या है सिंपल सॉल्व करना है आपने क्वेश्चन को। किस तरह से करेंगे देखिए, यहाँ पे आर स्क्वायर बन गया, आर स्क्वायर क्या आ गया 432 डिवाइडेड बाय 12, ये कितना आ जाएगा 36। तो आर स्क्वायर की वैल्यू 36 आ गई। 36 फर्दर किसका स्क्वायर होता है, 6 का स्क्वायर, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया 6। हो सकता है इस क्वेश्चन में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ साथ टाइम पीरियड पूछ ले, तो दोनों सेम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी सेम है, टाइम पीरियड भी सेम है, ठीक है। दोनों में से कोई भी चीज़ पूछ सकते हैं, फॉर्मेट बिल्कुल सेम है। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया 6% रेट ऑफ इंटरेस्ट। क्लियर हो गई ये चीज़। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। A man took loan from bank at the rate of 12% per annum. साथ के साथ हम लिखते जाएंगे जो चीज़ें Twelve percent per annum. After three years he had to pay, तो टाइम लिख लीजिए पहले कितना है, तीन साल का टाइम है, ठीक है। He had to pay rupees fifty four hundred interest, यानी कि इंटरेस्ट दिया हुआ है हमें, ये चीज़ अमाउंट नहीं है, इंटरेस्ट है, ठीक है। रुपीज़ फिफ्टी फोर हंड्रेड क्या दिया है, interest for the only for the period. The principal amount borrowed by him was, तो अब हमने फाइंड आउट क्या करना है, सिंपल हमने प्रिंसिपल फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला लगा दीजिए, इंटरेस्ट का फॉर्मूला, ठीक है। डायरेक्ट हम वैल्यूज पुट करते हैं, चलिए इसमें interest is equal to P into R into T upon hundred, ठीक है। तो P को एक तरफ रख लीजिए और बाकी सारी इक्वेशन को एक तरफ हम ले जाते हैं, डिवाइडेड बाय, सो ये सॉल्व करके हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा fifteen thousand rupees. Fifteen thousand rupees हमारे पास इस चीज़ का आंसर आ गया, that is option number C क्या है इसका करेक्ट आंसर। ये चीज़ क्लियर हुई, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। इसी तरह से आते हैं, थोड़ा बहुत ट्रिकी होते हैं, बस यही तरह के क्वेश्चंस जो है ना आपको पेपर में आते हैं, तो इस तरह से आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। साथ ही के साथ मेन क्या है ना, इसका जो फॉर्मूला है P R T upon hundred, ठीक है, ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। सिर्फ क्वेश्चन को समझें, अगर आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया तो आधा क्वेश्चन आपका वैसे ही सॉल्व हो गया। चलिए क्वेश्चन और देखते हैं simple Interest पे, फिर हम बढ़ेंगे Compound interest की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। What will be the ratio of simple interest earned by certain amount at same rate of interest for six years and that for nine years? अब इस क्वेश्चन में देखिए हमें दिया क्या हुआ है कि हमने सबसे पहले फाइंड आउट क्या करना है, simple Interest, ठीक है, simple interest for six years and simple interest for nine years, इसकी हमने रेशियो फाइंड आउट करनी है। और क्वेश्चन में हमें दिए क्या चीज़ें हुई हैं ऑन अ सर्टेन अमाउंट, यानी कि प्रिंसिपल जो है दोनों चीज़ों के लिए सेम है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी देखिए हमें क्या दिया हुआ है, same rate of interest for छः साल के लिए भी वही रेट ऑफ इंटरेस्ट है, नौ साल के लिए भी वही रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो ये दोनों चीज़ें कॉमन चलेंगी, ठीक है। और टाइम हमें पता है, एक टाइम क्या है छः है, एक टाइम क्या है नौ है, तो दोनों simple interest for six years क्या बनेगा, P into R into six upon hundred, ठीक है, अपॉन हंड्रेड और इसका तो कैंसिल हो जाएगा इसलिए हम वो नहीं लिखेंगे। P into are into इसके लिए टाइम क्या है नाइन, डिवाइडेड बाय हंड्रेड नहीं लिखेंगे क्योंकि हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या आ गई इसकी ratio six is to nine, that is Two is to three. So simple interest for three years, sorry six years and simple interest for nine years, इन दोनों की रेशो हमारे पास क्या आ गई, two is to three, that is option C again. ठीक है, सो ये चीज़ आपको समझ में आ गई, बिल्कुल सिंपल है, shortest form of the question है, क्वेश्चन समझ में आ गया तो सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं है। अब हम देखते हैं Compound Interest के कुछ questions. So now is compound interest. Compound interest means ब्याज के ऊपर फिर से ब्याज लगना। अब देखिए simple Interest में हमने क्या देखा था कि पहले साल का इंटरेस्ट वो सेम होता है, चाहे वो simple Interest है या फिर आपका Compound Interest. डिफरेंस का पता लगता है जब सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट हम लेना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक हज़ार रुपये है, ठीक है, यहाँ पर हम कैलकुलेट करेंगे simple Interest और यहाँ पर आएगा Compound Interest, साथ ही में जो हमारे हाथ में पैसा आएगा यानी कि अमाउंट, टोटल जो प्रिंसिपल अमाउंट में इंटरेस्ट जोड़कर आएगी, तब आपको डिफरेंस पता लगेगा। ठीक है, ये हमने निकालना है दो साल का। ठीक है, तो देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट है दस परसेंट, प्रिंसिपल है एक हज़ार रुपये और टाइम है हमारे पास दो साल। तो simple Interest क्या होगा, सिंपली इसको क्या करेंगे, दस परसेंट, एक हज़ार का दस परसेंट कितना होता है, हंड्रेड रुपीज़, दो साल के लिए कितना हो जाएगा ये, into two divided by hundred, तो क्या हो जाएगा ये टू हंड्रेड रुपीज़। तो हमारे पास अमाउंट कितनी हो जाएगी, जो रकम हमारे हाथ में आएगी, जितने हमने हज़ार रुपये दिया हुआ है ना किसी को ब्याज पर, तो हमें ब्याज मिलेगा, कितना मिलेगा, पहले साल का सौ मिलेगा, दूसरे साल का भी सौ मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो इंटरेस्ट है वो सिर्फ प्रिंसिपल अमाउंट पर लगता है, ना कि जो नई वैल्यू निकल कर आई है उस पर। ठीक है, तो यहाँ पर अमाउंट क्या हो जाएगी, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना है दो सौ रुपये, तो ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेल्व हंड्रेड अमाउंट इन केस अगर हम simple Interest ले रहे हैं तो। ठीक है, अगर हम बात करें Compound Interest की, तो पहले साल के लिए Compound Interest क्या रहेगा, सेम, यानी कि हंड्रेड रुपीज़ फर्स्ट ईयर के लिए क्या रहेगा, इसकी प्रिंसिपल फर्स्ट ईयर के लिए इनिशियली क्या थी, हज़ार रुपये, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दस और यहाँ पर आएगा एक, क्योंकि हम पहले साल का निकाल रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या आ गया हमारे पास हंड्रेड फॉर फर्स्ट ईयर। ठीक है, अगर हम दूसरे साल की बात करें तो यहाँ हमारे पास अमाउंट क्या आ गई, थाउजेंड प्लस हंड्रेड, तो हमारे पास यहाँ पर प्रिंसिपल जो नया बन गया वो क्या बन गया, ग्यारह सौ। ठीक है, ये ऐड कर दिया ना, सौ रुपया इसमें जुड़ गया, तो Compound Interest क्या होता है, ब्याज के ऊपर ब्याज लगना, यानी कि प्रिंसिपल पे तो ब्याज लगेगा ही लगेगा, लेकिन जो आपने इंटरेस्ट कमाया है उसके ऊपर भी ब्याज लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, रेट फिर से दस परसेंट, फिर से टाइम एक साल, क्यों, क्योंकि सेकंड ईयर ओनली है, दो साल इकट्ठे नहीं है, सेकंड ईयर के लिए है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू एक सौ दस रुपये। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई हमको। अब क्या बन गई अमाउंट, क्या बन गई टोटल जो आपके हाथ में है। यहाँ पर अमाउंट हमारे पास क्या बनी थी, बारह सौ रुपये। यहाँ पर अमाउंट क्या बनेगी, यहाँ पर तो हम टोटल कर चुके हैं ना, ग्यारह सौ में और कितने पैसे जुड़ गए, यानी कि एक सौ दस रुपये। तो ये कितने हो गए हमारे पास, वन टू वन ज़ीरो अमाउंट हो गई। ठीक है, तो हम कहते हैं जब ब्याज पे ब्याज लगता है वो ज़्यादा अमाउंट होती है। अगर अकेला हम सिंगल सिंपल ब्याज लेते हैं, simple Interest लेते हैं, तो वो कितना बनता है, कम बनता है Compound interest से। ठीक है, तो ये बारह सौ है। और अगर हम अमाउंट इसकी देखें Compound interest लगने के बाद, वो क्या होगी, बारह सौ दस रुपये। ठीक है, ब्याज के ऊपर फिर से ब्याज लग गया। अब इसके क्वेश्चंस देखिए किस तरह से सॉल्व करने हैं, वो देखिए हम ट्रेडिशनल मेथड से भी कर सकते हैं, पहले साल का निकालो, दूसरे का निकालो एंड सो ऑन। ये ट्रेडिशनल मेथड है, ट्रिक्स हमको सॉल्व करनी होती है ताकि हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में झट से उसका आंसर पता कर पाएँ। तो इसके लिए मैं आपको करवाऊंगी रेशो मेथड। रेशो मेथड हमने किया था परसेंटेज में कि अगर बीस परसेंट है, बीस परसेंट का मतलब कितना है, बीस बटा सौ, that is one by five. ठीक है, तो इस मेथड से हम इसके सारे क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। सो, देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या है, हमें दिया हुआ है रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है बीस परसेंट और साथ ही में टाइम कितना दिया हुआ है दो परसेंट और ये कंपाउंडेड है, Compound interest लगा हुआ है इस पर, simple Interest नहीं है। ठीक है, तो हमने फाइंड क्या करना है, प्रिंसिपल रेशियो अमाउंट। ठीक है, अमाउंट क्या होगी, Compound interest लगा है, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। ठीक है, ये मैं आपको दो मेथड से करवा रही हूँ। सबसे पहले देखिए, एक तो होता है ट्रेडिशनल मेथड, यहाँ पे मैं आपको ट्रेडिशनल मेथड करवाऊंगी और यहाँ पे रेशियो मेथड देखना शॉर्टकट कितना है। ये कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको रेशियो मेथड से झट से सॉल्व होता है। तो ट्रेडिशनल मेथड के अकॉर्डिंग जो अमाउंट है, अमाउंट कितनी होती है, पी वन प्लस रेट कितना है हमारे पास बीस परसेंट और टाइम कितना है टू ईयर्स। ठीक है, तो अमाउंट क्या आ जाएगी, P into six by five का स्क्वायर। ठीक है, ये चीज़ आ गई समझ लीजिए। तो हमें चाहिए ए ओवर पी या फिर पी ओवर ए, चलो ए इज टू पी की रेशो हमें चाहिए, तो ये हमारे पास कितनी आ गई छत्तीस बटा पच्चीस। एक्चुअली हमें पी इज टू ए चाहिए ना, तो इसको उल्टा के लिख देते हैं वरना बाद में कंफ्यूजन हो सकती है। ये चीज़ आ गई हमारे पास। ठीक है, इसको सॉल्व किया। अब रेशो मेथड से क्या होता है, हमने रेशो मेथड में रेट ऑफ इंटरेस्ट देखना होता है और देखना होता है कि कितनी देर के लिए वो रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है किसी भी रकम पर। ठीक है, तो रेट कितना है बीस परसेंट, तो बीस परसेंट का मतलब क्या है बीस बटा सौ।
मैंने आपको परसेंटेज में फ्रैक्शन में चेंज करना सिखाया था कि अगर परसेंटेज को फ्रैक्शन में चेंज करना है तो उसको 20 को डिवाइड कर दो 100 से, तो ये हमारे पास क्या हो गया वन बाय फाइव। ये है क्या, है तो रेट ही है ना, रेट कितना है 20%, यानी कि एक बटा पाँच, यानी कि अगर आपके पास पाँच रुपये आपने ब्याज पर किसी को दिए हैं तो आपको एक रुपये उससे मिलता है। तो यहाँ पर पाँच क्या हो गया आपका प्रिंसिपल अमाउंट, ठीक है, पाँच प्रिंसिपल अमाउंट हो गया, तो एक क्या हो गया आपका इंटरेस्ट। तो आपके पास अमाउंट कितनी हो जाएगी पाँच प्लस एक, इन दोनों को आप जोड़ देंगे तो यहाँ पर क्या लिख दिया मैंने छः। कोई दिक्कत इस चीज़ में? दोबारा से बताती हूँ एक बार, इस चीज़ को आपने क्या लिखना है, बीस परसेंट को कितनी भी परसेंटेज दी हो, यहाँ पे आपको दस परसेंट दिया है तो ये क्या बन जाएगा एक बटा दस, दस परसेंट मीन्स वन बाय टेन। तो यहाँ पर टेन क्या हो गई आपकी प्रिंसिपल अमाउंट और ग्यारह क्या हो जाएगी आपकी अमाउंट जो आपके हाथ में आएगी, ठीक है, इंटरेस्ट समेत। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिए ये दो साल के लिए है, हम Compound interest देख रहे हैं, तो ये दो साल के लिए है तो मैं इसको दो बार यहाँ पर लिख दूंगी, ठीक है। अब क्या करना है, ये देखिए ये चीज़ क्या है हमारी प्रिंसिपल है और ये चीज़ हमारी क्या है अमाउंट जो हमारे हाथ में आएगी, तो इन दोनों को हमने करना है मल्टीप्लाई। अब देखिए कोई भी यहाँ पर प्लस की कंडीशन नहीं होती है, ठीक है। अगर चाहे हम simple Interest फाइंड आउट करते हैं या Compound interest फाइंड आउट करते हैं तो हमेशा प्रोडक्ट होता है। तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा हमारे पास सीधा पच्चीस और छत्तीस, तो P is to ए क्या रेशो आ गई पच्चीस इस रेशो छत्तीस, आ गया वही आंसर हमारे पास। कोई दिक्कत इसमें? अब हो सकता है इसमें आपको P की वैल्यू दी हो, फॉर एग्जांपल P की वैल्यू समझ लीजिए आपको इसमें दी हुई है पाँच हज़ार, ठीक है, और आपको फाइंड क्या करना है, एक तो आपको अमाउंट फाइंड आउट करनी है और Compound interest फाइंड आउट करना है। एक चीज़ और देखिए, ये हमारे पास अमाउंट की रेशो है, एक्चुअल रेशो नहीं है, एक्चुअल अमाउंट नहीं है, ये रेशो है, ठीक है, अमाउंट की रेशो थर्टी सिक्स है, पी की रेशो कितनी है पच्चीस है, तो Compound interest की रेशो कितनी होगी, इन दोनों को माइनस कर दीजिए, कितनी आ गई ग्यारह रेशो आ गई। छत्तीस में से पच्चीस निकाल दिया, हमारे पास क्या आ गई ग्यारह रेशो आ गई। अब हमें इस क्वेश्चन में दिया क्या है, प्रिंसिपल पाँच हज़ार है, तो प्रीवियस टॉपिक में हमने क्या किया था, प्रॉफिट एंड लॉस की सेशन अगर आपने मेरा अटेंड किया है, वहां पे हमने क्या किया था कि अगर पच्चीस की जो रकम है ये किसके बराबर है, पाँच हज़ार के बराबर है, ठीक है, तो एक की किसके बराबर होगी, और हमने निकालना क्या है, हमें दिया क्या है कि अमाउंट निकालिए, अमाउंट कितनी है छत्तीस, तो छत्तीस की किसके बराबर होगी, बराबर होगी, पाँच हज़ार को हम डिवाइड कर देंगे पच्चीस से गुना कर देंगे छत्तीस से, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आपके पास अमाउंट एक्चुअल आ जाएगी। ये क्या थी हमारी रेशो की पी, और ये क्या थी एक्चुअल प्रिंसिपल अमाउंट, ठीक है। ये क्या है हमारी रेशो की अमाउंट और ये क्या आ जाएगी हमारे पास एक्चुअल अमाउंट। इसी तरह से अगर आप Compound Interest सॉल्व करना चाहते हैं तो यहाँ पे 36 की बजाय आप 11 लिख देंगे, यहाँ पे 11 मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगी Compound Interest. बिल्कुल शॉर्टकट मेथड्स हैं, यही आपको अपनाने हैं जब आप एमसीक्यू सॉल्व करना चाहते होंगे, ठीक है। अगर आप ट्रेडिशनल मेथड यूज़ कर रहे हैं, कोई टेंथ बिलो क्लास के बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ट्रेडिशनल मेथड ही करेंगे, ठीक है। सिर्फ आंसर चेक करने के लिए आप ये चीज़ कर सकते हैं, अदरवाइज ये चीज़ें क्या होती हैं, जब आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जाते हैं तो आपको ट्रिक्स आनी चाहिए ताकि आप अपना क्वेश्चन जो है बहुत जल्दी सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। एक दो क्वेश्चन और देखते हैं, फिर आपको थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा इसके रिलेटेड। सो देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसको भी हम रेशो मेथड से अब करेंगे, ट्रेडिशनल मेथड से ये चीज़ हम नहीं सॉल्व करने वाले, ठीक है। तो इसमें हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है सोलह दो बटे तीन परसेंट, यानी कि इसको हम क्या कर देंगे, चलिए पहले क्वेश्चन देखते हैं। अमाउंट दी हुई है साथ में हमें नाइनटीन सिक्सटी रुपीज़, ठीक है, और टाइम दिया हुआ है दो साल, तो ये भी क्या है Compound Interest लगा हुआ है, इस पर simple Interest नहीं लगा है। तो हमने फाइंड क्या करना है, एक तो प्रिंसिपल अमाउंट फाइंड आउट करनी है, दूसरी हमने Compound Interest की एक्चुअल वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो रेशो मेथड से करेंगे। सबसे पहले हम क्या देखते हैं, रेट कितना है और टाइम कितना है, ठीक है, बाकी चीज़ें हम बाद में देखेंगे। रेट को अगर हम सिक्सटीन टू बाई थ्री को सॉल्व कर ले तो ये क्या आ जाएगा फिफ्टी बाई थ्री। अब परसेंटेज को मैंने फ्रैक्शन में चेंज करना है तो क्या कर दूंगी मैं, नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा वन बाय सिक्स। It means अब देखिए आप बताएं मुझे इसमें कि P की वैल्यू क्या होगी और A की वैल्यू क्या होगी। पिछले मेथड में हमने किया था ना, यानी कि अगर आपने छः रुपये किसी को ब्याज पर दिए हैं तो आपको एक रुपया उसमें इंटरेस्ट मिलता है, तो आपके हाथ में कितने आए, छः रुपये तो आपके जो उसने आपने दिए थे उसको, और एक रुपया इंटरेस्ट का भी आ गया, तो टोटल कितने हो गए सात रुपये। It means छः क्या है प्रिंसिपल अमाउंट जो आपने दी थी और सात रुपये आपके हाथ में आए, ठीक है। मैं इसको दो बार लिख रही हूँ, क्यों, क्योंकि टाइम ड्यूरेशन है दो साल, और ये दो बार इसीलिए लिखा है, अगर यहाँ पे तीन लिखा होता ना तो मैं इस तरह से लिखती और इन तीनों को फिर मल्टीप्लाई करती, इन तीनों को फिर मल्टीप्लाई करती, ठीक है। चार बार होता तो मैं चार बार लिखती, चार बार मल्टीप्लाई करती, और यहाँ पर जो आती वो रेशो होती P is to ए की रेशो। ये चीज़ क्लियर हो गई। लेकिन हम अभी दो साल का कर रहे हैं तो इसको दो बार ही लिखेंगे। फिर से क्या करना है हमने, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो ये हमारे पास क्या आ गई P principal, और ये आ गई हमारे पास क्या आ गया अमाउंट आ गया, ठीक है, अमाउंट आ गई। तो अगर हम Compound Interest की रेशो देखें, ये रेशो मेथड है ना, तो forty nine minus thirty six, it means thirteen जो रेशो है ये किसकी आ गई Compound Interest की। अब हमें एक्चुअल अमाउंट देखिए क्वेश्चन में दी हुई है नाइनटीन सिक्सटी रुपीज, it means अगर फोर्टी नाइन का मतलब क्या है नाइनटीन सिक्सटी तो वन का मीन्स क्या होगा, 1960 डिवाइडेड बाय 49। अब निकालना क्या है, प्रिंसिपल। तो 36 का मतलब क्या होगा, 1960 divided by 49 multiply by 36, ये हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई होगी। प्रॉफिट एंड लॉस में हमने कितने क्वेश्चंस इसके रिलेटेड ही डिस्कस किए हैं। तो इसको सॉल्व करके क्या आ जाएगा हमारे पास, ये कट जाएगा, 40 रह गया, तो ये है P। ठीक है, P find out कर रहे हैं तो ये हमारे पास P की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चलिए करिए सॉल्व, कितनी आ जाएगी P की वैल्यू, ये आ जाएगी हमारे पास 1440। ठीक है, ये आ गई P की वैल्यू। अगर हम A की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं, सॉरी अब हमने क्या फाइंड आउट करना है, Compound interest. ये क्या है, 13, 13 किसके बराबर होगा, 1960 डिवाइडेड बाय 49 मल्टीप्लाई बाय 36 के बजाय यहाँ पे 13 लिख दो, ये फिर से क्या हो गया 40, ये क्या हो गया हमारे पास इसका आंसर 520। तो ये क्या आ गया, Compound interest की एक्चुअल वैल्यू आ गई है। ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्चुअल आ गया, ये Compound interest एक्चुअल आ गया। कोई दिक्कत इसमें, दिक्कत हो तो मुझे कमेंट करके बताओ ये चीज़। रेशो मेथड समझ में आ गया। जितना टाइम हमें दिया हुआ है ईयर्स में, उतनी बार हमने ये चीज़ रिपीट करके लिखनी है। रिपीट क्या किया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट की जो हमने फ्रैक्शन निकाली है वहां से हमने प्रिंसिपल निकाल लिया, वहां से प्लस करके हमने क्या निकाल लिया, अमाउंट निकाल लिया, और कितनी बारी लिखा है, जितना टाइम है, ठीक है, उसको मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हमारे पास P आ गया, ये A आ गया। इन दोनों को माइनस कर देंगे तो Compound interest आ जाएगा। फिर अगर हमने रेशो निकालनी है तो यहाँ से मिल जाएगी, अगर हमने किसी चीज़ की एक्चुअल वैल्यू निकालनी है तो वो हमें इस मेथड से इजीली मिल जाएगी। इसके अलावा आपको कोई भी और टाइप का क्वेश्चन नहीं आएगा। मैं आपको बता रही हूँ कि यही टाइप के क्वेश्चंस जो हैं प्रीवियस पेपर्स में, चाहे वो आपका सीटेट का पेपर हो, किसी भी स्टेट का पेपर हो, सारे स्टेट के पेपर्स फरोल दिए हैं मैंने, प्रॉपर से चेक कर लिए हैं। ठीक है, वहाँ पर इनके अलावा कोई भी क्वेश्चन नहीं आया हुआ है, पर आएगा आपको एक ही क्वेश्चन, इससे ज़्यादा भी नहीं आएगा, एक ही क्वेश्चन आएगा, लेकिन इन्हीं मेथड्स पे आएगा। तो ये चीज़ आप अपनी पक्की कर लीजिए यहाँ पर। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखते हैं इसके रिलेटेड। अब देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। अब यहाँ पर हमें रेट क्या दिया हुआ है, 10%, और टाइम क्या दिया हुआ है, एक साल और दो बाय पाँच। तो ये तो हो गया 1 ईयर। ठीक है, ये दो बाय पाँच का क्या फंडा है, ठीक है, ये भी कंपाउंडेड क्या है, Compound interest लगा हुआ है इसमें, और हमने फाइंड क्या करनी है, रेशो, प्रिंसिपल और अमाउंट की क्या रेशो होगी। तो इस क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चंस को क्या करते हैं, देखिए हमें रेशो मेथड के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक तो रेट और एक टाइम, दोनों हमें गिवन है, लेकिन यहाँ पे Compound interest लगा हुआ है तो हर साल का अलग अलग निकलेगा। पहले साल का तो इजीली निकल जाएगा, तो रेट क्या बन जाएगा, पहले साल के लिए रेट लिख रही हूँ मैं, रेट क्या बन जाएगा, दस percent means one by ten. आ गई रेशो इसकी, ये चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। इसके लिए पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, दस हो जाएगी, और ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्यारह हो जाएगी, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख दूँ दस और ग्यारह पहले साल के लिए। अगर हम दूसरे साल की बात करें तो इसका रेट, इसका देखिए टाइम हमें क्या दिया हुआ है, दो बाय पाँच। अगर इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट हम निकाल लें टेन परसेंट, दो बाय पाँच, ठीक है, कितना हो गया ये टेन परसेंट के हिसाब से, यानी कि इसका रेट कितना हो गया, चार परसेंट हो गया। चार परसेंट को फिर हम क्या फ्रैक्शन में तोड़ेंगे, चार बटा सौ, क्या आ गया ये एक बटा पच्चीस, वन बाई ट्वेंटी फाइव आ गया हमारे पास, ठीक है। ये चीज़ पता लग गई, क्योंकि रेट देखिए पूरा साल का नहीं हमने निकालना, हमने सिर्फ two by fifth of an year निकालना है। एक साल का टू बाई फाइव कितना होता है, तो उसका रेट कितना लग जाएगा, हमने रेट को मल्टीप्लाई कर दिया तो रेट सीधा चार परसेंट आ गया इतने टाइम ड्यूरेशन के लिए, ठीक है। हमें दस परसेंट पूरे साल का दिया होता है तो इतने टाइम के लिए कितना रेट होगा उसको उतने टाइम से मल्टीप्लाई कर दो तो चार परसेंट आ गया। चार परसेंट के हिसाब से हमने अब हमारे पास नया रेट ऑफ इंटरेस्ट बन गया दूसरे साल के लिए, जैसे ये था ना वैसे ये दूसरे साल के लिए बन गया। तो इस रेट ऑफ इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग हमारी फ्रैक्शन क्या आ गई ये। तो यहाँ पर हमारी प्रिंसिपल वैल्यू कितनी है पच्चीस और अमाउंट कितनी हो जाएगी छब्बीस। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब फिर क्या करना है, फिर तो हमें आता ही है, इसको मल्टीप्लाई कर दो, इसको मल्टीप्लाई किया कितना आ गया टू फिफ्टी आ गया, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास क्या आ जाएगा टू एटी टू। ये क्या आ गया हमारे पास P हो गया और ये है हमारे पास A। इन दोनों की रेशो कर दो P upon A या फिर P is to A लिख लो, चलो P is to A कितनी हो गई two fifty two eighty two, two common है ना इनमें काट देते हैं, two one one twenty five is to one forty one. ये इसकी क्या आ गई हमारे पास रेशो आ गई। क्लियर हो गई ये चीज़। सिर्फ इसमें दिक्कत कहाँ थी कि अगर दो बाय पाँच यहाँ पर कोई भी फ्रैक्शन में ईयर आ जाता है उसको आपने क्या करना है, एक साल का तो अलग से लिख दो, ठीक है, दूसरे साल का क्या करना है हमने यहाँ पर रेट को इस चीज़ से मल्टीप्लाई कर दो और फिर वहाँ पर हमारा न्यू पी और न्यू ए आ जाएगा, तो वहाँ पर मेथड बाकी सेम ही रहेगा। ये चीज़ क्लियर हुई बच्चों? बताओ मुझे कमेंट करके। ये चीज़ अगर आपको हेल्पफुल लगी है और अच्छे से समझ में आ गई तो एक थम्स अप ज़रूर दिखा दिया करो। देखिए जितनी आपकी मुझे लाइक्स मिलती हैं वीडियोस पर तो वो मुझे मोटिवेट करता है कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही हैं। सो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही और नेक्स्ट मैथमेटिक्स के सेशन में हम अलजेब्रा स्टार्ट करेंगे। सो, यहाँ पर हमारी जो है नंबर सिस्टम की जो प्रॉपर टॉपिक है वो कंप्लीट होता है और साथ ही में देखिए सीडीपी की हमारी क्लासेस चल रही हैं, ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है हमारी सीडीपी, तो वो भी आप सीरीज़ चेक कर सकते हैं, चैनल की प्लेलिस्ट में आपको वो मिल जाएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको सीडीपी की प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगी, आप वहां से भी कंप्लीट सीरीज़ जो है देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये सेशन हेल्पफुल रहा हो तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। See you in the next video, till then keep watching.